नमस्कार दोस्तों, Ashu's Cooking Magic से मैं आशु आज आप सबके लिए मखाने की रेसिपी लेके आई हूँ। मखाने में भरपूर मात्रा में विटामिन्स पाए जाते हैं, कैल्शियम, प्रोटीन और इसमें हेल्दी फैट भी होता है। तो आज हम बनाएंगे makhane ki barfi और इसको बनाने के लिए ना हम देसी घी यूज़ करेंगे, ना मावा, ना ही चीनी की चाशनी। इसे बनाने का बहुत ही आसान तरीका मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। और makhane ki barfi को आप जन्माष्टमी पे या किसी भी पूजा पाठ में या किसी भी तीज त्यौहार पे बना के खा सकते हैं और इस makhane ki barfi को आपका पूरा परिवार बहुत पसंद करेगा। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। तो वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले मैं आपको इंग्रेडिएंट्स दिखा देती हूँ। 300 ग्राम के करीब मैंने makhana लिया है, जिसे कि लोटस सीड्स कहते हैं और साथ ही में इसको फॉक्स नेट भी कहते हैं। आधा कप काजू लिया है। अगर आपके पास काजू नहीं है तो आप मूंगफली के दाने भी यूज़ कर सकते हैं आधा कप। इसी के साथ आधा कप मैंने नारियल का बुरादा यानी कि डेसिकेटेड कोकोनट लिया है। अगर आपके पास नारियल का बुरादा नहीं है तो आप इसको स्किप कर सकते हैं, हो तो आप ज़रूर डालिएगा। साथ ही में मैंने स्वाद के अनुसार शक्कर ली है, तो शक्कर आप अपने स्वाद के अनुसार कम ज़्यादा ले सकते हैं। और मैंने यहाँ पे लिया है फुल क्रीम आधा लीटर दूध। ये बहुत इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है। आप चाहें तो यहाँ पे बॉईल किया हुआ आधा लीटर दूध ले सकते हैं, लेकिन उसके साथ मलाई ज़रूर लीजिएगा, तभी आपकी मिठाई बहुत अच्छी बनेगी। मैं अब यहाँ पे एक कढ़ाई को गैस पे चढ़ा दे रही हूँ। मैं बिना घी के, बिना चाशनी के, बिना मावे की ये रेसिपी बना रही हूँ, तो इसलिए मैं इस कढ़ाई में कुछ भी नहीं डालूँगी, सिर्फ makhana डालूँगी और लो फ्लेम पे हम इसको लगातार चलाते हुए रोस्ट करेंगे। मखाने को कभी भी हाई फ्लेम पे या मीडियम फ्लेम पे रोस्ट नहीं करिएगा, नहीं तो मखाने का कलर बहुत जल्दी चेंज हो जाता है। हमें कोशिश ये करनी है कि मखाने का कलर बहुत ज़्यादा ना चेंज हो, इसलिए इसको बहुत धीमी आंच पे हम लगभग तीन से चार मिनट लगातार चलाते हुए रोस्ट करेंगे। makhana जब अच्छे से रोस्ट हो जाता है तो उसमें एक अलग सा क्रंच आ जाता है। तो यहाँ पे लगभग मुझे चार मिनट हो चुके हैं मखाने को रोस्ट करते हुए और आप देख सकते हैं मखाने का हल्का सा कलर चेंज हुआ है। तो अब हम चेक करते हैं कि makhana रोस्ट हुआ है कि नहीं हुआ। ये देखिए, इसको जब हमने उंगली से दबाया तो ये क्रश हो रहा है बहुत आराम से। तो बस इसी टाइम पे ये makhana हमारा अच्छे से रोस्ट हो चुका है। अब हम इसे दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर देते हैं। makhana बहुत बढ़िया से रोस्ट हो चुका है। गैस की फ्लेम को लो ही रखिएगा। बस अब हम इसी टाइम पे इसमें काजू डाल देते हैं आधा कप। अगर आपके पास काजू नहीं है तो आप मूंगफली के दाने भी डाल सकते हैं आधा कप। काजू को बिल्कुल लो फ्लेम पे हम एक से दो मिनट ही रोस्ट करेंगे। ये बहुत जल्दी रोस्ट हो जाता है और इसका कलर भी बहुत जल्दी चेंज हो जाता है। इसको भी हमें बिल्कुल लो फ्लेम पे रोस्ट करना है, नहीं तो इसका कलर बहुत ज़्यादा लाल हो जाएगा। तो यहाँ पे काजू बिल्कुल परफेक्ट रोस्ट हो चुका है। इसको भी हमने एक बोल में ट्रांसफ़र कर लिया है। तो ये देखिए कितना बढ़िया कलर है। इसको साइड में करते हैं। गैस की फ्लेम को हम बंद कर दे रहे हैं क्योंकि हमें यहाँ पे नारियल के बुरादे को रोस्ट करना है, तो इसके लिए हमें ज़्यादा टेम्परेचर की ज़रूरत नहीं है। गैस की फ्लेम को बंद कर दीजिए। कढ़ाई में जो हीट है वो सफिशियंट है, उसी में हम बस एक मिनट के लिए नारियल के बुरादे को रोस्ट करेंगे।
अगर आपके पास नारियल का बुरादा नहीं है तो आप इसको बिल्कुल स्किप कर सकते हैं, इसे डालना कोई ज़रूरी नहीं है, लेकिन अगर है तो ज़रूर डालिए, थोड़ा सा टेस्ट में फ़र्क आ जाएगा। तो नारियल को लगभग एक मिनट हमने रोस्ट कर लिया है। अब हम इसको दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर देते हैं। यहाँ पे हमने मिक्सी का जार लिया है। जार जो है वो बिल्कुल सूखा है, ड्राई है, इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए। इसमें हम सारा मखाना डाल देंगे और जार में ढक्कन लगा के इसको हम पल्स पे चलाएंगे पाँच से छः बार, तो ये एक पाउडर फॉर्म में हो जाएगा। पल्स पे चलाइएगा, लगातार कंटिन्यूसली नहीं चलाइएगा मिक्सी को। तो ये देखिए बिल्कुल आटे की फॉर्म में हो चुका है मखाना का जो पाउडर बन गया है। अगर आपका इस तरह का नहीं होता है तो आप छन्नी से इसको छान के बिल्कुल पाउडर फॉर्म में कर लीजिएगा, ठीक है। तो ये हमारा हो चुका है तैयार। अब हम सेम उसी मिक्सी के जार में हम काजू को भी पीस लेंगे और काजू को चलो जब हम पीसेंगे तो बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं पीसेंगे, सिर्फ पल्स पे हम दो बार इसको चलाएंगे। अगर हम ज़्यादा काजू को पीस देते हैं तो काजू ऑयल को रिलीज़ कर देता है। हमें काजू बिल्कुल पाउडर फॉर्म में चाहिए, ड्राई फॉर्म में चाहिए। तो हमने मखाने के पाउडर में काजू का पाउडर भी डाल दिया और इसी में हमने नारियल का रोस्ट किया हुआ बुरादा भी डाल दिया है आधा कप। इन सारे मिक्सचर को हमें अच्छे से मिक्स करना है और ये बिल्कुल पाउडर फॉर्म में होना चाहिए। काजू में अगर छोटे-छोटे से दाने रह भी जाते हैं तो कोई बात नहीं, उसको आप छान के अलग कर सकते हैं। यहाँ पे हमने इसको अच्छे से मिला दिया है। अगर दोस्तों आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे जो लाल बटन है उसको प्रेस कर लीजिए, वो बिल्कुल फ्री है। सब्सक्राइब करके मेरे परिवार का आप हिस्सा बनिए और बगल में जो बेल आइकन है उसको अगर आप क्लिक कर देंगे तो मेरे नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। अभी हम उस पाउडर को साइड में कर देते हैं। मिक्सचर बहुत अच्छे से तैयार हो गया है। सेम उसी कढ़ाई में हम आधा लीटर दूध को डाल के बॉईल करेंगे। तो मैं यहाँ पे कच्चा दूध यूज़ कर रही हूँ, फुल क्रीम दूध लिया है। दूध में अच्छी उबाल आ चुकी है। अब दूध को हमें अच्छे से गाढ़ा करना है। लगभग मैं इस दूध को तीन से चार मिनट पका के इसको गाढ़ा करूँगी, थोड़ा सा जलाऊँगी जिससे कि दूध गाढ़ा हो जाए और इसमें मलाई आए। तो देखिए मलाई आ रही है, उसको मैं धीरे-धीरे दूध में ही मिला दे रही हूँ। लो टू मीडियम फ्लेम पे दूध को हम अच्छे से पकाएंगे। तो इसके बाद लगभग चार से पाँच मिनट हो चुका है। आप देख सकते हैं दूध कितना बढ़िया से गाढ़ा हो चुका है। लगभग सौ ग्राम के करीब दूध जल चुका है। अब हम इसमें स्वाद के अनुसार शक्कर डालेंगे। तो शक्कर आप कम ज़्यादा कैसी भी खाना पसंद करते हो उस हिसाब से आप डाल दीजिए। मैंने यहाँ पे चार से पाँच चम्मच डाला है शक्कर। इसी के साथ मैंने पिसी इलायची पाउडर डाल दिया है कूट के। अगर आप इलायची पाउडर का फ्लेवर पसंद करते हैं तो डालिए, नहीं पसंद करते हैं तो स्किप कर सकते हैं। शक्कर और इलायची पाउडर को मैंने बहुत अच्छे से मिला दिया है। यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट बात ये है जिसको आपको ध्यान देना है कि हमें चीनी डालने के बाद भी दूध को बहुत अच्छे से पकाना है, लगभग एक से डेढ़ मिनट। तो लगभग डेढ़ मिनट तक हमने दूध को यहाँ पे पका लिया है।
तो
यहाँ पे देखिए दूध में अच्छा सा उबाल आ गया है, दूध अच्छे से गाढ़ा हो चुका है, शक्कर भी अच्छे से डाइल्यूट हो चुकी है दूध में।
बस इसी टाइम पे हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। इस बात का आप ध्यान रखिएगा। मैंने देखिए गैस की फ्लेम को बंद कर दिया है। बंद करने के बाद अब हम इसमें ये मिक्सचर डालेंगे। दूध का तापमान बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए जब हम इस मिक्सचर को डालें, और फटाफट इस मिक्सचर को हम दूध में अच्छे से मिक्स कर देंगे। कोई लम्स नहीं होना चाहिए। बहुत अच्छे से जल्दी जल्दी हाथ चलाते हुए हमें इस मिक्सचर को इसमें मिलाना है। इसमें कोई लम्स नहीं रहना चाहिए, यानी कि गांठ नहीं रहनी चाहिए। हमें इतने अच्छे से इसे मिक्स करना है। गैस की फ्लेम अभी बंद है, इस बात को मैं दोबारा बोल रही हूँ। जैसे ही ये मिक्सचर अच्छे से मिक्स हो जाएगा तब हम गैस की फ्लेम को ऑन करेंगे। तो यहाँ पे मिक्सचर बहुत अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑन कर रहे हैं और लो फ्लेम पे गैस को रख रहे हैं। गैस की फ्लेम लो फ्लेम पे रखिएगा, ठीक है, इस बात का ध्यान रखिएगा। और इसको जैसे जैसे हम मिक्स करते रहेंगे, कढ़ाई हमारी जैसे हल्की हल्की गर्म होती रहेगी, ये मिक्सचर बिल्कुल डो फॉर्म में आ जाएगा। जैसे कि हम आटा गूंथते हैं बिल्कुल उसी तरह से ये बिल्कुल चिकना सा डो फॉर्म में हो जाएगा। लेकिन इसको चलाना यहाँ पे आप बिल्कुल भी बंद मत करिएगा, थोड़ा सा टाइट हो जाएगा डो। ये जब मिक्सर, मिक्सचर जब होगा तो थोड़ा सा आपको ताकत लगानी पड़ेगी, लेकिन टाइट होगा तभी हमारी बर्फ़ी बनेगी अच्छी सी। तो इसको हमें बस लगातार इस तरह से दो मिनट तक लगातार चलाते रहना है। यहाँ पे थोड़ा सा मिक्सचर हम हाथ से ऐसे रोल करके देख लेते हैं कि बर्फ़ी बन रही है कि नहीं बन रही। तो बहुत चिकनी बर्फ़ी बन रही है। यहाँ पे हमारा डो बन के बिल्कुल तैयार हो चुका है। तो बस अब हमें कुछ नहीं करना है, गैस की फ्लेम को हम यहाँ पे कर देंगे बंद, क्योंकि हमारा ये मिक्सचर बिल्कुल परफेक्ट तैयार हो चुका है। लेकिन बंद करने के बाद भी हम इसको चलाना नहीं बंद करेंगे, लगभग एक मिनट तक हम इसको चलाते रहेंगे। इससे क्या होगा कि जो नीचे जो हमारी कढ़ाई का तल्ली है वो गर्म है, अगर वो गर्म रहेगी, हम इसको चलाना बंद कर देंगे तो मिक्सचर का कलर हमारे चेंज हो जाएगा। तो बस अब हम इसे दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र करते हैं। अब हम एक थाली लेंगे जिसमें कि मैंने ये मिक्सचर को ट्रांसफ़र कर दिया है। थाली को मैंने घी से ग्रीस नहीं किया है, आप ध्यान दीजिएगा, क्योंकि हम इसमें एक बूंद भी घी यूज़ नहीं कर रहे हैं। अब हम चम्मच से इसको अच्छे से शेप देंगे। बर्फ़ी आपको पतली मोटी जैसी खानी हो उस हिसाब से आप बर्फ़ी को मोटा पतला कर सकते हैं। अच्छे से चम्मच से मैंने इसको शेप दे दिया है। पिस्ता से मैंने इसकी गार्निश कर दी, थोड़े से केसर के धागे भी मैंने इस पर लगा दिए हैं। अब मैं एक चम्मच लेके इसको बहुत चिकना करूँगी। बर्फ़ी जितनी चिकनी और अच्छी सी दबी हुई होती है, शेप में होती है, उतनी अच्छी लगती है। तो चम्मच से आप ये वाला स्टेप ज़रूर करिएगा, अच्छे से इसको दबा दबा के शेप दीजिएगा, चिकना करिएगा। इससे आपके ड्राई फ्रूट्स जो भी आपने गार्निश किए हैं वो अच्छे से बर्फ़ी पे सेट हो जाएंगे। साथ ही में बर्फ़ी आपकी बिल्कुल चिकनी बनेगी और बहुत ही परफेक्ट शेप आएगा बर्फ़ी का। तो यहाँ पे मैंने अच्छे से चम्मच से इसको दबा दिया है, शेप दे दिया है। और अब इसके बाद हम बर्फ़ी को सेट होने के लिए रख देते हैं एक घंटे के लिए लगभग। आप चाहें तो इस समय इस प्लेट को आप फ्रिज में भी रख सकते हैं। फ्रिज में रखने से बर्फ़ी जल्दी सेट हो जाएगी, लेकिन मैं बर्फ़ी को ऐसे ही बाहर ठंडा होने के लिए लगभग एक घंटे के लिए छोड़ दे रही हूँ।
एक घंटे बाद हम इस बर्फ़ी के पीसेस करेंगे। तो बर्फ़ी आपको स्क्वायर में, डायमंड में, जिस शेप में चाहिए आप उस शेप में काटिए। तो ये देखिए कितनी सॉफ्ट ये बर्फ़ी बनी, कितनी ईजिली ये कट रही है। साथ ही में मैंने थाली पे ना ही बटर पेपर लगाया, ना ही मैंने इसको घी से ग्रीस किया है। आप देखिएगा ये बर्फ़ी थाली से कितने आराम से अलग हो जाएगी। बहुत स्वादिष्ट होने के साथ साथ बहुत हेल्दी बर्फ़ी की रेसिपी है। इसको आप मेरे कहने से ज़रूर ट्राई करिएगा। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। तो आपने देखा कि बर्फ़ी थाली से कितने आराम से अलग हो गई, देखा आपने। तो बहुत आसान बर्फ़ी की रेसिपी है और ये बहुत हेल्दी है। ना मैंने इसमें घी यूज़ किया, ना मैंने चाशनी, ना ही मावा। और यहाँ पे देखिए ये बर्फ़ी कितनी सॉफ्ट बनी है, कितनी परफेक्ट बनी है। तो देर मत करिए, जल्दी से इस रेसिपी को ट्राई करिए। जन्माष्टमी या किसी भी स्पेशल ओकेजन पे आपके परिवार को ज़रूर पसंद आएगी, बहुत पसंद आएगी। बहुत हेल्दी रेसिपी है। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट करिएगा। घर का बना हुआ खाना खाइए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और मेरा वीडियो देखते रहिए। हम फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.